Hello to my beautiful viewers, welcome back to my channel and मैं हूं आपकी दोस्त दीपा। दोस्तों, आज की वीडियो का टॉपिक है methi dana. इसके बारे में तो आप जानते ही होंगे, ये हर इंडियन घर के मसालों के रूप में यूज़ किया जाता है। दोस्तों, मेथी दाने का किचन में क्या उपयोग है ये तो हम सभी जानते हैं, लेकिन इसके अन्य कितने सारे फायदे हैं ये बहुत कम ही लोग जानते हैं। दोस्तों, methi dana बहुत ही ज़्यादा गुणकारी है, इसके अनगिनत फ़ायदे हैं, ये गुणों का भंडार है और आज उन्हीं गुणों के भंडार में से कुछ गुण आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं। methi को कई तरह से खाया जा सकता है, methi के दानों को खाया जा सकता है, methi के पत्तों को सब्जी के रूप में खाया जा सकता है। इसकी सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, कई लोगों को बहुत पसंद आती है। methi का यूज़ बालों के लिए किया जाता है, बालों को घना मोटा लंबा बनाने के लिए methi का यूज़ किया जाता है दोस्तों। तो गाइज़, यदि आप एक महीने खाली पेट methi का पानी पीते हैं तो ऐसी कई बीमारियां हैं जो आपकी बॉडी से दूर हो जाती हैं। methi को पाउडर फॉर्म में भी लिया जाता है, methi को पानी में फुलाकर भी लिया जाता है, methi के लड्डू भी बनाए जाते हैं जो प्रसूता स्त्री के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होते हैं। दोस्तों, शुगर लेवल को ये कंट्रोल करता है, ब्लड शुगर लेवल में बहुत ही चमत्कारी फ़ायदे इसके देखे गए हैं। डायबिटीज़ वालों को इसका सेवन ज़रूर करना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको बीपी की प्रॉब्लम है, बीपी के पेशेंट के लिए भी ये बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है। दोस्तों, यदि आप खाली पेट methi का पानी रोज़ाना लेते हैं तो ये आपकी पेट की सभी परेशानियों से आपको निजात दिलाता है। एसिडिटी की प्रॉब्लम भी इसके सेवन से आपको नहीं होती है। इसी कारण से आपके मोटापे में भी आपको बहुत ज़्यादा असर दिखाई देता है। यदि आप अपना वेट लूज़ करना चाहते हैं तो दोस्तों, अगर एक महीने तक इसका पानी आप पीते हैं खाली पेट तो ये 10 से 12 किलो तक आपका वजन घटा सकता है। दोस्तों, इस तरह से ये आपके वेट लूज प्रोग्राम में भी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है दोस्तों। लेकिन इसे हफ्ते में तीन दिन ही लेना चाहिए और केवल एक महीने तक ही लें, ज़्यादा दिन तक इसका सेवन ना करें। methi का पानी आपके चेहरे में चमक भी लाता है, आपकी ताकत को बढ़ाता है। पेट के लिए तो बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है क्योंकि इसमें फाइबर भरपूर मात्रा में पाया जाता है। यदि आपके घुटनों में दर्द है, आपके जोड़ों और कमर में दर्द है तो ये उसे भी ठीक करता है, उसमें भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाता है। दोस्तों, अभी तक यदि आपको वीडियो थोड़ी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा दोस्तों।
आपके एक लाइक से हमारा मोटिवेशन बढ़ता है आप तक अच्छी अच्छी वीडियोस पहुंचाने का। मेथी दाने के उपयोग से बालों संबंधी सभी प्रॉब्लम्स से आप निजात पा सकते हैं। तो मेथी दाने का पेस्ट अपने बालों में अगर आप लगाते हैं तो बाल लंबे, काले, घने बनते हैं। methi dana पुरुषों में भी गंजापन जो देखा जाता है उसको भी रोकता है। यदि आप मेथी दाने का पानी पीते हैं तो इससे आपका गंजापन तो दूर होता ही है, आपकी डायबिटीज़ और बीपी में भी ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाता है। दोस्तों, इसके अलावा ये आपके मेटाबॉलिज्म को भी ठीक करता है, आपके बैड कोलेस्ट्रॉल को बॉडी से निकालता है और गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है। इससे आपके हार्ट अटैक की संभावना को भी दूर करता है। यदि आपको कुछ दिनों से खांसी, जुकाम या सिर दर्द, एलर्जी जैसी प्रॉब्लम है तो अगर आप मेथी दाने का पानी लेते हैं नियमित रूप से तो आप इसे भी ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, ये ग्लूकोज लेवल को कम करता है, जिसके कारण ये आपकी डायबिटीज़ में बहुत ज़्यादा उपयोगी माना जाता है। अब हम बात कर लेते हैं कि इसके खाने का तरीका क्या है। दोस्तों, इसका फ़ायदा आपको सुबह खाली पेट ही मिलता है। रात में इसे आप एक ग्लास पानी में केवल एक चम्मच methi dana डालकर रख दें और उसे पूरी रात रखा रहने दें और इसके बाद सुबह खाली पेट इसका पानी पी जाए और मेथी दाने को भी चबा ले। इससे आपको मेथी दाने के सारे फायदे मिल जाते हैं। दोस्तों, जहाँ पर किसी चीज़ के फ़ायदे हैं वहाँ नुकसान भी होते हैं। यदि आप सही तरीके से इन्हें खाते हैं तो उसके पूरे फ़ायदे मिलते हैं, लेकिन अगर तरीका गलत हो जाता है तो ये आपको नुकसान भी पहुंचाता है। तो methi dana गर्भवती महिलाओं को नहीं खाना चाहिए क्योंकि इसकी तासीर बहुत ज़्यादा गर्म होती है। यदि आपको सिर में दर्द रहता है या फिर आपकी बॉडी में एलर्जी है तो भी आपको इसका सेवन नहीं करना चाहिए। जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि ये आपके बॉडी में ग्लूकोज लेवल को कम करता है, तो यदि आप अपनी डायबिटीज़ के लिए पहले से ही कोई दवा ले रहे हैं तो डॉक्टर्स की सलाह के बाद ही आप इसका सेवन करना शुरू कर सकते हैं। दोस्तों दोस्तों बहुत बार हमारे साथ ऐसा भी हो जाता है कि रात में इसे भिगोना हम भूल जाते हैं, तो इसके लिए आप एक इंस्टेंट नुस्खा देख सकते हैं। दोस्तों, एक कप पानी लीजिए और उसमें आधा चम्मच fenugreek seed यानी कि मेथी के दाने को डाल दीजिए और उसके बाद इसे उबालते रहिए। जब ये आधा बचे यानी एक कप में से जब ये आधा बचेगा तब आप इसे बंद करके जब ये हल्का गुनगुना हो तो आप इसे ले सकते हैं।